हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं aonetuition। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hs 2nd year यानी कि CLASS 12 economics की लास्ट यूनिट जिसका नाम है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया एक कंपैरिजन विद नेबर। तो सारे ही वीडियो हम लोगों ने बना रखे हैं, आप जाना हमारे चैनल पे चेकआउट करना, सारे ही चैप्टर्स के हम लोग IMPORTANT QUESTION जो है ना ऑलरेडी बना रखा है। तो ये लास्ट चैप्टर है जिसमें से हम लोग जो है ना छः मार्क के क्वेश्चंस IMPORTANT QUESTIONS डिस्कस करने वाले हैं। बिलीव करो ये चैप्टर एकदम ईजी है, दो या तीन ही पॉइंट अगर आप पढ़ लेते हो तो छः मार्क जो है ना आप लोग से कोई नहीं ले सकता है। बस पढ़ना क्या आप लोग को, India and Pakistan, India and China के बीच में रिलेशन, सारे आंसर्स भी मतलब बताऊंगा, ठीक है, आप लोग टेंशन मत लेना। With the reference to issue demographic indicator, economic growth, sectorial development और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर। तो ये कुछ पॉइंट्स से रिलेटेड जो है ना आप लोगों को कंपैरिजन करना है इंडिया, चाइना और पाकिस्तान को। तो यही जो है ना आप लोगों को पढ़ना है। वीडियो को स्टार्ट करो उससे पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा टेबल दिखाना चाहता हूँ। उस टेबल को अगर आप लोग याद कर लेते हो, ठीक है, अगर उस टेबल को अगर आप लोग याद कर लेते हो ना तो फिर आपका जो है ना वो काम बन जाएगा। चलो मैं आप लोगों को पहले वो टेबल ही दिखाता हूँ कि वो टेबल जो है ना कोशिश करना आप लोग एकदम याद कर लेना। Question कहीं से भी आए आप जो है ना उसको ज़रूर ज़रूर हंड्रेड परसेंट अटेंड कर पाओगे। तो पहले मैं आप लोगों को टेबल पे ले चलता हूँ। तो ये है हमारा टेबल। इस टेबल को आप लोगों को क्या कर लेना है, याद कर लेना है। अब मैं बताता हूँ कि कैसे आएगा। तो Question में क्या पूछे जाएंगे, देखो Question ऐसा ही पूछा जाता है कि इंडिया या फिर पाकिस्तान को कंपेयर करना है, इंडिया या फिर चाइना को कंपेयर करना है, या फिर इंडिया पाकिस्तान और चाइना को कंपेयर करना है। किस बेसिस पे, नेशनल इनकम पे बोल देगा, तो नेशनल इनकम पे बोल देगा, या फिर पर कैपिटा इनकम पे बोल देगा, पीपीपी डॉलर। तो हमें बताना होगा कि इंडिया का कितना है, पाकिस्तान का कितना है और चाइना का कितना है, ठीक है। ये जो ना 2011 का डाटा है, 2021 का डाटा अभी तक आया नहीं है, इसीलिए ये 2011 का डाटा है। किसी के बुक में हो सकता है कुछ और डाटा हो तो वो ईयर का डिफरेंस हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यही ईयर के डाटा को लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद value added as percentage of GDP, primary कितना, सेकेंडरी, टर्सरी, तो कौन से सेक्टर जो ना कितने कंट्रीब्यूट करते हैं। यानी कि इंडिया 2011 में इंडिया में प्राइमरी जो सेक्टर है वो जीडीपी में 18% कंट्रीब्यूट करता है, सेकेंडरी 26.3% और टर्सरी 55.6%। वहीं पाकिस्तान का देखोगे तो प्राइमरी 21.2, सेकेंडरी 25.4 और टर्सरी 53.4, और चाइना का ये रहा। तो ये सब डाटा दिया गया। तो ये कंपेयर करना है, ये तो हो गया नेशनल इनकम। जब बोले नेशनल इनकम से कंपेयर करना है तो आप लोगों को ये करना है। जब Question में ये मेंशन रहेगा कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क फोर्स से कंपेयर करना है चाइना, पाकिस्तान या फिर इंडिया को, तब हम लोग को ये डाटा इस्तेमाल करना है। प्राइमरी में 52% इंडिया में, 14% सेकेंडरी में और 34% है सर्विस सेक्टर में। और पाकिस्तान के वर्कफोर्स 43 प्राइमरी में, सेकेंडरी में 20.3 और सर्विस में 36.6। चाइना का प्राइमरी में 39.5, सेकेंडरी में 27.2 और टर्शरी में और यानी कि सर्विस में 33.2, ठीक है। डेमोग्राफी अगर बोल दिया कंपैरिजन करो डेमोग्राफी को लेके, तो डेमोग्राफी में क्या क्या आ जाएगा, population, annual growth rate, density of population, sex ratio, infant mortality rate, तो life expectancy at birth years, तो ये सब डाटा, ये इंडिया का डाटा है सारा। पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन आप लोगों को पता ही होगा कि इंडिया का पॉपुलेशन एक लाख, ये सॉरी वन फोर्टी करोड़ पहुंच चुका है। यहाँ पे पुराना डाटा है तो वन ट्वेंटी वन करोड़, ये 2011 का डाटा हुआ है, ठीक है। तो इसमें आपको परेशानी वाली कोई बात नहीं, बस आप लोग ये डाटास को याद रखना। 2011 का डाटास अगर डेमोग्राफिक में है तो ये सब जो है ना डाटास आप लोग को याद रखना है। Question कहीं से भी आए यहीं से Question आएगा, यहीं से Question पूछे जाएंगे। अगर लैंड एरिया से पूछा गया तो लैंड एरिया से तो बहुत कम ही Question पूछा जाता है, ना के बराबर। सबसे ज़्यादा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, डेमोग्राफी और ये जो है वर्कफोर्स और नेशनल इनकम से ही रिलेटेड डिफरेंस बिटवीन तीनों के बीच में कई बार सिमिलरिटीज़ पूछा जाता है, कई बार कंपेरिजन पूछा जाता है, ठीक है। चलो अब Question, Question दिखाता हूँ कि Question किस तरीके के आते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को जो है ना आइडिया मिल जाएगा कि क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले अगर शॉर्ट क्वेश्चंस में पूछा गया, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो इस तरीके से Question पूछे जाएंगे, जैसे what is the importance of implication of one child norms in China, जो वन चाइल्ड पॉलिसी लगाया गया था चाइना में उसका असर क्या हुआ, तो इससे क्या हो गया, सेक्स रेशियो जो है ना डिक्लाइन हो गया, यानी कि पॉपुलेशन जो है ना बहुत ज़्यादा कम गया, ओल्ड एज पॉपुलेशन बढ़ गया। अब यानी कि चाइना में जो ना यंग लोग कम है और बूढ़े लोग ज़्यादा है। देखो ये 2019 में Question पूछा गया था एक तरीके से। Mention the silent silent demographic indicators of China, Pakistan and India. मैंने बताया ना चाइना, पाकिस्तान एंड इंडिया के बीच में कंपेयर करना है किसको लेके, डेमोग्राफी को लेके। तो डेमोग्राफी को लेके तो पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन का यहाँ पे ये करोड़्स में है, ठीक है। तो ये करोड़्स में पॉपुलेशन दिया गया। ये 2001 का सेक्स रेशियो दिया गया है, तो सेक्स रेशियो क्या है इंडिया का, चाइना का। अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन का परसेंटेज दिया गया, इंडिया में 28%, पाकिस्तान में चौबीस, चौंतीस परसेंट और चाइना में 36%। लिटरेसी इंडिया में ये पुराना डाटा है 65%, 42%। तो इस तरीके से ना आपको कंपेयर करना होगा, Question इस तरीके से पूछे जाएंगे, आपको कंपेयर करना होगा। जैसे यहाँ पे compare and contrast the development of China, India and Pakistan with respect to some side human development indicator, यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर। आप देख रहे हो जो भी Question आ रहा है ना वो उसी टेबल से आ रहा है, उस टेबल को अगर पढ़ लेते हो बस आपको क्या करना है इस तरीके से आप वो टेबल भी बना के, टेबल बना के इस तरीके से जो ना लाइन्स में लिख के जो ना एकदम ईजी तरीके से 6 मार्क्स जरूर है आप स्कोर कर सकते हो। Mention the various indicators of human development, तो various indicator of human development, human development index है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ है, फिर जाके एडल्ट, ये हम लास्ट चैप्टर में भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, एडल्ट लिटरेसी रेट, फिर G D P as per capita, people below poverty line, infant mortality rate. तो ये सब Question जो ना आप लोगों को पढ़ना है। अगर इस तरीके से अगर आप पढ़ लेते हो ना तो आपका जो ना 6 मार्क कहीं नहीं जाएगा। तो ये देखो इंडिया जो है ना मिक्स्ड इकोनॉमी है, तो ये सब बताया गया, यहाँ पे कुछ ये दिए गए, इसको जो है हम लोग को टेबल में डालना है, ठीक है। तो ये सब मैं कुछ क्वेश्चन दिखा देता हूँ। एक और क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, give reason for the slow growth rate and re emergence of poverty in Pakistan. तो इस तरीके के भी कंपेयर किया जाता है। यहाँ पे एक और है, compare and contrast the development of India, China and Pakistan with respect to human development index. देखो फिर से वापस दोबारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में बात हो रहा है, है ना। तो इस तरीके के कंपैरिजन जो है ना आप लोग को इस चैप्टर से पढ़ के जाने हैं, छः मार्क आपका पक्का है। आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम जल्दी हाजिर होंगे एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए गुड बाय।